अलो गाईस मैं नाम अनुच आज हम बात कने वाले हैं कि राम जेतु का नाम आटम्स ब्रिच कापड़ा, कपड़ा और किस ने दिया ये सवाल बहुत सारे लोगों के मन में आता हुगा कि राम जेतु को आटम्स ब्रिच कैसे कहा जाने लगा तो चलिए इसकी पीछे का इतिह और अगर मैं बाहरी उल्लेखों की बात करूं तो कथित तोर पर इस मानव निर्मित प्रिज का पहला उल्लेख Year 850 के आसपास में इबन खुरदादबे की Books of Roads and Kingdoms में पाया गया था जिसमें इस ब्रिज को सेट बंदाई के नाम से मेंचन किया गया था जिसका अर्थ होता है ब्रिज ओफ सी इसके बाद एक इरानिन स्कॉलर हुए अलबुरूनी इसने अपनी बुक तारीकल हिंद जिसका अर्थ होता है भारत का इतिहास लिखी जिसमें शायद ऐसा माना जाता है कि पहली बार इस ब्रिज को आटम्स ब्रिज कहा गया तब से इसे कई नामों से जाना जाता है जैसे सेट बंदाई जिसका अर्थ है समुद्र का पुल आडम का पुल इत्यादी कुछ सुरूतों के अनुसार आडम को प्रत्व माना जाता है जिसे इडन गार्डन या इश्वर के गार्डन जो की बाइबल में स्वर्ग है वहाँ से निकाले जाने के बाद माना जाता है कि वो पृत्वी पर श्री लंका में पहाड पर गिरा जो आडम्स ब्रिज कहा गया और शिलंका से भारत जाने के लिए जिस पुल का इस्तमाल किया था वह आडम्स ब्रिज कहा गया मुसलिम धर्म के कुछ जानकारों का दावा है कि यह पुल आडम ने बनवाया था कथाओ के अनुसार आडम ने इस पुल का वियोग आडम की चोटी तक पहुँचने के लिए किया था जहां वे एक पैर पर एक हजर वर्षों तक पश्चाताप में खड़ा रहा तो यह बात हुई आडम या आडम नाम की लेकिन राम सेतु आडम्स ब्रिज कैसे हुआ और कैसे इस नाम से भी जाना जने लगा तो 1788 में एक बोटैनिकल एक्स्प्रोलर जोसे बाट की खोज के आधार पर इस्ट इंडिया कंपनी के फर्स्ट सर्वेयर जनरल जेम्स रेनल ने एक मैप बनाया जिसे मैप ओफ हिंदुस्तान और मैप ओफ मुगल एंपायर भी कहा जाता है जो की सहस्वती महल लैबरेडी तमिल नाड़ो के शहर तंजावुर में आज भी अवेल चैनल ने प्रामा ब्रिच को एडम्स ब्रिच बना दिया और ऐसा यूरो सेंट्रिक करने के लिए ही किया गया था और यह सब बाते हमारे देश के बड़े रिसर्चर एस कल्यान रमन और 1965 कैडर के रिटार्ड आइस ऑफिसर वी सुंदरम जी ने एक आर्टिकल में बताई है I hope ये वीडियो अपको informative लगी हो as your informative वीडियो के लिए प्लिस लाइक शेर और सब्सक्राब मैं चैनल Thank you and Jai Shiraam